सोशल मीडिया पर इन दिनों नीता अंबानी की बहन ममता दलाल और उनकी मा पूर्णे मा दलाल की तस्वीरे वाइरल हो रही है। हालांकि ये तस्वीरे आकाश अंबानी के शादी के फंक्शन की ही है। ममता दलाल ने इस दौरान रेड कलर की साड़ी पहनी थी, जिसमें वो बेहत खूपसूरत लग रही है। वही नीता अंबानी की मा पूर्णे मा दलाल ने क्रीम कलर की साड़ी के साथ सिंपल मेकप कर रखा था। पूर्णे मा दलाल को देख कर साफ है कि दोनों बेटियों में खूपसूरती का जीन समा की वज़य से है। नीता अंबानी के पिता रविंदर भाई दलाल और पूर्णे मा दलाल है, जबकि ममता दलाल उनकी बड़ी बहन है। जहां नीता अम्बानी करोडो का बिजनेस संभालती है और अपने style statement की वज़ा से सुर्ख्यों में रहती है वहीं ममता दलाल सिंपल लाइफ जीती है ममता दलाल नीता अम्बानी के ही स्कूल धीरुभाई अम्बानी इंतनेशन स्कूल में बच्चों को पढ़ाती है कई बार ममता को फैशन डिजाइनर मनीश मलहोत्रा के लिए रांप वॉक करते हुए देखा गया है बॉलिवुड और खेल जगत की तमाम बड़ी हस्तियों के बच्चे धीरुभाई अम्बानी इंटरनेशन स्कून में ही पढ़ते हैं शाहरुक, आश्वरिया, रवीना तंडन, रितिक रोशन, चंकी पांडे और सचिन तेंदुलकर के बच्चों को ममता दलाल ने पढ़ाया है एक इंटर्व्यू में ममता ने बताया था कि दुनिया के लिए ये सेलिब्रिटीज के बच्चे हैं लेकिन मेरे लिए हमेशा ये मेरे स्टूडन्स ही है आकाश अमबानी और श्लोका महता की शादी के मौके पर ममता दलाल ने स्टेज पर डांस परफॉर्मेंस भी की थी ममता के साथ नीता अमबानी और तीना अमबानी भी शामिल थे मम्ता दलाल अपनी बहन नीता अम्बानी के दिल के बहुत करीब है और सुन्दर्ता के मामले में भी किसी से बिल्कुल भी कम नहीं है जिसके चलते बोला जाता है कि मुकेश अम्बानी की साली साहिबा की सुन्दर्ता के आगे तो नीता अम्बानी भी फेल है नीता अम्बानी तीन बच्चों की मा है लेकिन फिर भी बेहत खूपसूरत दिखाई देती है नीता अम्बानी के लिए बोला जाता है कि उन्हें सुन्दर्ता और इतनी खूपसूरती विरासत में मिली है ऐसा इसलिए क्योंकि नीता अम्बानी की बहन ममता दलाल भी दिखने में बेहत खूपसूरत है ममता दलाल की खूपसूरती के आगे तो एक बाद मीता अंबानी भी फीकी पड़ जाती है यह एक बाद मीता अंबानी अंबानी बाल की झाए ड़पसूरती के झाल की रचेया का जाती है